दोस्तों, कई फिल्में ऐसी होती हैं जो आपको झंझोड़ के रख देती हैं, आपको सोचने पे मजबूर कर देती हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। उन कुछ ही चुनिंदा फिल्म्स में से एक फिल्म है The Kashmir Files, जो कि आज ही रिलीज हुआ है। Hi, this is Shubham Mukherjee and welcome to our channel Kabhie Critics Kabhi Reviews. दोस्तों, ये फिल्म बेस्ड है kashmir में इन the year of 89-90। ये वही साल है जिस साल में मैं पैदा हुआ था। मैं आज 31 इयर्स का हूँ और इस हादसे को होके भी ऑलमोस्ट 30-31 इयर्स हो चुके हैं। मैं आपको ये बता दूं कि मुझे पर्टिकुलरली मुझे आज से पहले ये फिल्म देखने से पहले जो रियल इशू था इसके बारे में नहीं मालूम था। हम लोगों ने सबने बिट्स एंड पीसेस में here and there TV news debates वगैरह में थोड़ा बहुत सुना हुआ है, लेकिन कभी भी हमने इसके बारे में डिटेल में कभी नहीं पढ़ा है कि क्या जुल्म हुए थे वहां पे kashmiri pandits के ऊपर। तो ये फिल्म जो है ये इसमें आपको स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूरा डिटेल में एक एक इंस्टेंस आपको जानने को मिलेगा। जो इस फिल्म के अंदर आपको मेन पॉइंट दिखाया गया है वो है कश्मीरी पंडितों का जीनोसाइड। हाँ, ये वर्ड आपको याद रखना है, genocide. This is not an exodus. वो लोग भाग नहीं गए थे, वो लोग अपने हिसाब से वहां से निकल नहीं गए थे, उनको भगाया गया था। और इस फिल्म में आपको एक एक स्टेप बाय स्टेप दिखाया गया है कि क्या-क्या उन पंडितों के साथ हुआ था। अब ऑब्वियस सी बात है, आपको 3 घंटे के अंदर तो सब कश्मीरी पंडितों के साथ क्या हुआ वो तो दिखा नहीं सकते, लेकिन आपको एक कैरेक्टर जिनका नाम है पुष्कर नाथ पंडित, जो कि Anupam kher जी प्ले कर रहे हैं, उनके नज़रिए से एंड उनके जो फ्रेंड्स एंड फैमिली हैं उनके साथ क्या हुआ है इस फिल्म में आपको वो जानने को मिलेगा। दोस्तों, आपको फिल्म देख के ऐसा लगेगा कि ये अगर आपके साथ हुआ होता तो आपको क्या फील होता, मतलब it's horrible. दोस्तों, फिल्म के अंदर दिखाया गया है कैसे कश्मीरी पंडितों के ऊपर रोज कुछ ना कुछ एट्रोसिटीज होते थे। तो आ, आप मैच खेलेंगे तो आप इंडिया को सपोर्ट नहीं कर सकते, आप इंडिया को सपोर्ट करेंगे तो उसके लिए आपको वो लोग मारेंगे आके। बच्चों को मारा गया है इस फिल्म के अंदर, आप देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा। आपको खाना नहीं मिलेगा, अगर आप हिंदू हैं तो काफिरों को खाना नहीं मिलेगा। इस फिल्म के अंदर इतना क्रिएटिवली Vivek agnihotri जी ने उसको उस सीन को दिखाया है जहां पे महिलाएं राशन लेने जाती है और उनको खाना नहीं मिलता है इसी वजह से क्योंकि वो हिंदू पंडित है। इसके अंदर में आप आगे जाएंगे तो आप, आप देखेंगे कि कैसे भरे बाजार के अंदर एयरफोर्स के कुछ जवानों को गोली से भून दिया जाता है, कैसे लाल चौक में इंडियन फ्लैग को उतार के पाकिस्तानी झंडा या कश्मीरी झंडा को वहां पे लहराया जाता है। आप इस फिल्म के अंदर ऐसी ऐसी बातें देखेंगे जिसको आपको देख के ऐसा लगेगा कि ये अगर आपके साथ हुआ तो आपको कैसा होगा, आपके परिवार वालों के साथ किसी के साथ ऐसा हुआ तो आपको कैसा लगेगा। इस फिल्म के अंदर आपको Puneet Issar जी, जो कि लेजेंडरी एक्टर हैं, वो भी एक बड़े ही फैंटास्टिक रोल में दिखेंगे, जो कि एक डीजीपी का रोल निभा रहे हैं kashmir में। And how helpless all of them were under the systematic atrocities done towards Hindu. ये लोग कैसे उसके पार्ट बन गए, जाने अनजाने, कोई जॉब के प्रेशर में, कोई अपनी जान बचाने के प्रेशर में, ये सारे पहलू आपको देखने को मिलेंगे।
क्यों हमारे पास तक ये स्टोरी आ नहीं पाई? क्या वहां पे कोई जर्नलिस्ट नहीं थे? थे। उनके साथ क्या हुआ इस मूवी के अंदर आपको वो भी जानने को मिलेगा। इस फिल्म के अंदर Atul Srivastava जी जो कि जर्नलिस्ट विष्णु राम जी का रोल प्ले कर रहे हैं, वो भी आपको बरखा दत्त एक जर्नलिस्ट है, उन्होंने जो स्पीच दिया था वही स्पीच Atul Srivastava जी इस फिल्म में बोलते हैं। इसके अंदर में भाषा सोमली जी जो कि शारदा पंडित जी का रोल प्ले कर रही है, उन्होंने अपना जो रोल है उसको प्ले किया। उनको देख के ऐसे ही मतलब सच में ऐसा लग रहा था कि वो फील कर रही है, मतलब आपको ऐसा नहीं लगेगा कि these people were acting. लेकिन जिन्होंने शो को स्टील किया है वो है Chinmay Mandlekar जी। ये प्ले कर रहे हैं एक एक्सट्रीमिस्ट का रोल प्ले कर रहे हैं जिसको आप टेररिस्ट भी बोल सकते हैं। ये इनका कैरेक्टर का नाम है फारूक मालिक बिट्टा। अब ये जो कैरेक्टर है ये दो कैरेक्टर का अमालगमेशन है जहां तक मुझे लग रहा है। ये बिट्टा कराटे और यासीन मलिक, कामयाब यासीन मलिक, इन दो के कैरेक्टर का मिलन है। बेस्ड ऑन ट्रू स्टोरी का मतलब ये नहीं कि आपको पूरा एग्जैक्टली वहां से उठा के दिखा दिया, बहुत सारे पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस होते हैं एक फिल्म बनाने के पीछे। तो कुछ कुछ creative freedom director Vivek Agnihotri ji ने इस फिल्म के अंदर यूज किया है। लेकिन overall this film is an absolute gem. Not only the story, the screenplay, the filming, cinematography, it is beyond par. दोस्तों, art is a tool in my opinion to change the society. Last कुछ दशकों से अगर आपने फिल्में देखी रहेंगी Bollywood में, indian films, मैं इन जनरल बोल रहा हूँ indian films, तो आपको रोमांटिक फ्लिक्स, फैमिली ड्रामा, घिसे पिटे थ्रिलर्स या वो fake action movies, Hollywood copied stories या ज़्यादा से ज़्यादा साउथ इंडियन रीमेक्स ये देखने को मिलेंगी। लेकिन ट्रू ट्रू सिनेमा आपको देखने को बहुत ही कम फिल्मों में मिलेंगी। फॉर एग्जाम्पल आप बाहुबली को देख लीजिए, ये, ये एक स्टैंड अलोन फिल्म था साउथ इंडिया का जिसके अंदर स्टोरी बहुत ही अलग था और मतलब ये एक इंडियन नैरेटिव से कनेक्ट करने वाला स्टोरी था, इसीलिए ये film not only India but world wide hit हुआ क्योंकि उनको कुछ नया देखने को मिला। सिमिलरली आप देखेंगे Bollywood के अंदर टुम्बाड बना था, लेकिन तब दर्शकों के पास ये इंफॉर्मेशन पहुंचा नहीं। जब तक ये फिल्म सिनेमा हॉल के अंदर थी तब तक जो जनता है वो जान ही नहीं पाई, तो कोई गया नहीं। एंड फिल्म का अगर आप बॉक्स ऑफिस टर्नओवर देखेंगे तो उतना अच्छा किया नहीं, जबकि फिल्म बहुत ही बढ़िया थी। You know, if you if you ask me personally, it it was one of the greatest thriller horror film that was made in India in the last I think 15-20 years. But हम लोग उस फिल्म को हॉल में जाके नहीं देखे, इसी वजह से आप देखेंगे उस फिल्म का हमको सेकंड पार्ट नहीं देखने को मिला। यही हरकत के वजह से क्या होता है, जो अच्छे फिल्म मेकर्स है वो नहीं आते सामने। Vivek agnihotri जी को मैं हैट्स ऑफ करना चाहूंगा, मैं सल्यूट करना चाहूंगा कि उन्होंने इतना डेयरिंग दिखाया to present a topic which is so controversial, जिसको कोई लेना नहीं चाहता। I salute you mister Vivek Agnihotri ji, and मैं, मैं सभी को यही रिकमेंड करूंगा कि आप जितने नंबर्स में जाएंगे उतना बेटर रहेगा। जितने आप अपने फैमिली फ्रेंड्स अपने दोस्तों को, यारों को बोलेंगे जाके देखने को, ये उतना हमको इस फिल्म इंडस्ट्री को चेंज करने के लिए हेल्प करेगा। And our industry needs a change, a drastic change. We need original filmmakers, we need filmmakers who can take on topics like this. So hats off to you, Vivek Agnihotri ji. We are behind you and, and I'm sure your film will be a great success. So guys, this was our first review. I hope आपको हमारा first review पसंद आया रहेगा। अगर आपको पसंद नहीं आया तो आप हमको कमेंट्स में बताइए कि आपको क्या चीज़ पसंद नहीं आया, एंड I am sure हम ट्राई करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो में आपको कंप्लेन करने का मौका ना मिले। Till then, I hope you guys stay safe, stay healthy, all the best.